हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रियंका अपने चैनल Recipe Recipe में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए दो तरह के orange popsicle की रेसिपी लाई हूँ, जिसे कि मैंने बिना किसी कलर, बिना किसी प्रिजर्वेटिव और बिना किसी chemical के बनाया है। फ्रेंड्स, मैंने इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। इस गर्मी के मौसम में आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। इस orange popsicle के सामने आपको मार्केट के orange popsicle फीके लगेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी की शुरुआत करते हैं। दो तरह के orange popsicle में मैं सबसे पहले प्लेन orange popsicle बनाऊंगी, इसके बाद मैं orange ग्लूकोज popsicle बनाऊंगी। orange popsicle के लिए हमें संतरे चाहिए। मोल्ड के हिसाब से मुझे दो कप संतरे का जूस चाहिए। शुगर पाउडर हाफ कप। आप अपने टेस्ट के हिसाब से शुगर पाउडर घटा या बढ़ा सकते हैं। क्योंकि शुगर पाउडर जल्दी जूस में डिजोल्व हो जाएगा, इसलिए मैंने चीनी को मिक्सी में पीस लिया है। आप चाहें तो डायरेक्ट चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो कप संतरे के जूस के लिए मैंने हाफ कप शुगर पाउडर लिया है। अगर आप संतरे का जूस घटा या बढ़ा रहे हैं तो आपको शुगर पाउडर घटाना या बढ़ाना पड़ सकता है। जूस निकालने के लिए मैं इस तरह के मैनुअल जूसर का इस्तेमाल कर रही हूँ। मार्केट में आपको बहुत सारे तरह के मैनुअल जूसर मिल जाएंगे। मिक्सी या फिर ऐसे जूसर का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है जिसमें कि संतरे के पल्प के साथ साथ इसके बीज भी पिस जाते हों या फिर क्रश हो जाते हों। इस तरह के जूस का टेस्ट कड़वा हो जाता है। विस्क की मदद से भी संतरे के जूस को निकाला जा सकता है। जूस निकालने के लिए सबसे पहले मैं सारे संतरे को काट लेती हूँ। विस्क की मदद से भी संतरे का जूस आसानी से निकाला जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, बड़ी आसानी से जूस निकल रहा है। मैं जूसर की सहायता से संतरे के जूस निकाल लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, संतरे का जूस कितनी आसानी से निकल रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से जूस निकल गया। इसी तरीके से मैं सारे संतरे के जूस निकाल लूँगी। जूस निकालने में जो थोड़े बहुत पल्प बच जा रहे हैं, इसे हम दूसरे बर्तन में जमा करते जाएंगे। मैं इससे भी जूस निकालूंगी। इसी तरीके से हम सारे संतरे के जूस निकाल लेंगे और जो भी पल्प बचते जाएंगे उसे हम दूसरे बर्तन में जमा करते रहेंगे। मैंने संतरे का जूस निकाल लिया है। ये कप से लगभग डेढ़ कप है। जूस को मैं एक बड़े बोल में छान लेती हूँ ताकि इसमें अगर कोई बीज आ गया हो तो वो छन जाए। जूस निकालने में जो थोड़े बहुत पल्प बच गए थे, इससे भी हम जूस निकालेंगे। पल्प को हम इस तरीके से दबा दबा कर इससे जूस निकालेंगे। मैंने संतरे के पल्प से भी बहुत अच्छे तरीके से जूस निकाल लिया है। अब जूस की मात्रा दो कप हो गई है। अब मैं इसमें शुगर पाउडर डाल देती हूँ। इसे हम अच्छे तरीके से मिलाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने इस जूस में ज़रा सा भी पानी नहीं मिलाया है। इस जूस से जो popsicle बनते हैं वो मार्केट के popsicle से भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। शुगर पाउडर जूस में अच्छे से डिज़ोल्व हो चुका है। अब हम इसे popsicle मोल्ड में भर देंगे। मोल्ड को भरने के बाद हम इसमें इसकी कैप लगा देंगे। फिर इसके बाद हम इसे कम से कम छः से सात घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट सेट होने के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। मैं इसे ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देती हूँ। अब मैं orange Glucon D popsicle बनाऊंगी। इसके लिए हमें संतरा चाहिए। मोल्ड के हिसाब से मुझे तीन कप संतरे का जूस चाहिए। मैंने पाँच संतरे लिए हैं। ज़रूरत पड़ने पर मैं और भी संतरे ले लूँगी। orange फ्लेवर का Glucon D पाउडर है half cup, sugar powder one fourth cup. जो प्रोसेस हमने पहले वाले popsicle बनाने में अपनाया था वही प्रोसेस हम फिर से दोहराएंगे। सबसे पहले हम सारे संतरे काट लेंगे।
सारे santre काटने के बाद हम इसका जूस निकाल लेंगे। जूस निकालने में जो भी पल्प निकल जा रहे हैं, उसे हम दूसरे बर्तन में जमा करते जाएंगे। मैंने सारे santre के जूस निकाल लिए हैं, अब मैं इसे दूसरे बोल में छान लेती हूँ। सेम तरीके से हम बचे हुए पल्प को दबा दबा कर इससे भी जूस निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से पल्प से भी जूस निकाल लिया है। अभी जूस की मात्रा तीन कप है। अब हम इसमें Glucon D पाउडर डाल देंगे, शुगर पाउडर भी डाल देंगे। इसे हम जूस में अच्छे तरीके से मिलाएंगे। शुगर पाउडर और Glucon D पाउडर जूस में अच्छे तरीके से मिल चुका है। अब मैं इसे मोल्ड में भर रही हूँ। मैंने मोल्ड को जूस से भर दिया है। अब मैं इसकी कैप लगा देती हूँ। इसके बाद मैं इसे ओवरनाइट सेट होने के लिए फ्रीज़र में रख दूँगी। मैंने रात भर के लिए popsicle को सेट होने के लिए फ्रीज़र में छोड़ दिया था। अब हम इसे डिमोल्ड कर लेंगे। एक बड़े बर्तन में रूम टेम्परेचर का पानी लेकर हम इसमें popsicle मोल्ड को लगभग आधा मिनट के लिए डुबो कर रखेंगे। पानी गर्म या ठंडा नहीं होना चाहिए, रूम टेम्परेचर का ही होना चाहिए। पानी popsicle मोल्ड के एकदम ऊपर तक होनी चाहिए, इससे popsicle थोड़ी देर में आसानी से निकल जाता है। अगर बोल में पानी popsicle मोल्ड के कैप तक नहीं रखेंगे तो popsicle निकालने में टाइम लगेगा। साथ ही ये भी हो सकता है कि popsicle नीचे से पिघल जाए या फिर popsicle पुल करते समय popsicle मोल्ड में ही रह जाए और मोल्ड की कैप बाहर निकल जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, popsicle कितनी आसानी से बाहर निकल गया। याद रखिएगा फ्रेंड्स, हमें popsicle को डिमोल्ड करते समय पानी की मात्रा और इसके टेम्परेचर को ध्यान में रखना है। देखिए फ्रेंड्स, orange popsicle कितना अच्छा लग रहा है। ये खाने में भी उतना ही टेस्टी भी है। इसी तरीके से हम orange Glucon D popsicle को भी मोल्ड से डिमोल्ड कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से popsicle डिमोल्ड हो गया। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और healthy दो तरह के orange popsicle बनकर रेडी है। इसे बनाने में किसी भी तरह का कोई झंझट नहीं है। ये popsicle खाने में तो टेस्टी है ही, साथ ही ये बिना chemical और बिना प्रिजर्वेटिव के बना है। इसमें किसी भी तरह के फूड कलर का इस्तेमाल नहीं हुआ है। मार्केट में बनाए हुए orange bar से ये किसी भी तरीके से कम नहीं है, उससे ज़्यादा ही टेस्टी है। फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा। और साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।